हैलो स्टूडेंट्स मैं डॉक्टर रेनुका वर्मा अपने चैनल बॉटनी ज्यान में एक बर फिर से आपका वेलकम करती हूँ आज का हमारा टॉपिक है रिप्रोडक्शन इन एल्गी पार्ट फर्स विन शेवालों में जनन का भाग एक शेवालों में तीन प्रकार का जनन पाया जाता है काईक, लेंगिक तथा अलेंगिक इन तीनों जनन को मैंने अलग-अलग पार्ट के अंदर विडियो में में बना रही हूँ तो आज हम बात करने जा रहे हैं पहले एक प्रकार के जनन की तो ये जो टॉपिक है वो BAC Part First के साथ साथ RPSC Assistant Professor Botany के Paper First की Unit First का भी एक टॉपिक है तो इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हम जानने की रिप्रोड़क्शन या जनन क्या होता है तो रिप्रोड़क्शन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें एक और्गेनिजम अपनी आफ्स्प्रिंग का प्रोड़क्शन करता है हिंदी में अगर बात करें तो जो जनन है वो एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक सजीव अपनी संतती का निर्मान करता है ये जो जनन है शेवालों में यहां हम बात कर रहे हैं तो शेवालों में ये जो जनन है उसमें favorable condition के अंदर यानि कि दशाएं जब इनके अनुकूल होती है उस दशा में शेवाल जो है वो काईक तथा अलेंगिक जनन करती है लेकिन जब दशाएं जो है वो favorable नहीं होती अनुक तो reproduction की जो type है वो आपको first slide से ही समझ में आगे होंगे कि algae के अंदर या शेवाल में तीन प्रकार का जनन पाया जाता है जो है vegetative, asexual and sexual means kaiq जनन, a-langic जनन तथा langic जनन. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं vegetative reproduction या kaiq जनन की. kaiq जनन जो है वो शेवालों का सबसे सामान्य method है जनन का, यानि कि शेवाल जो है उनमें सबसे ज़्यादा जो जनन का प्रकार पाया जाता है, वो kaiq जनन होता है. ये जनन जो है उनमें अनुकूल दशाओं में पाया जाता है और अनुकूल दशाओं में शेवालों के कुछे plant part यानि कि कुछे पादप भाग जो हैं, वो किसी भी वज़े से उस part से अगर अलग हो जाएं, तो वो अलग हो करके जैसे ही उनको दशाए अनुकूल मिलती है, नए पार्ट में या नई algae के अंदर, नए शेवाल के अंदर convert हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है, जो vegetative reproduction है, यानि कि जो काईक जनन है, वो अलग-अलग विधियों के द्वारा किया जाता है, वो विधिया कौन सी है, उन्हें हम देखेंगे, तो पहला जो प्रकार है, व ये पुतरी कोशिकाएं या ये daughter cells जो है, वो नए शेवाल का निर्मान करती है, means यहाँ पर cell division की बात हो रही है, mother cells divide into two daughter cells, ठीक है, इसे हम कभी-कभी binary fission भी कहते हैं, या फिर द्वी जनन भी, द्विक जनन भी कहते हैं, ये जो जनन है, ये किन-किन में पाए जाता है, ये स्लाइड के अंदर दिया है, ये कि सचित्र जो इसका विस्तार रूप है, वो मैं आपको बता रही हूँ, देखिए सबसे पहले, एक कोशिका है, ये जो एक कोशिका है, ये एक कोशिका है, इसकी ये जो एक कोशिका है, वो धीरे-धीरे, जो है, वो two cells के अंदर, या दो प काईक जनन को हम काईक जनन कहेंगे या कोशी का भी भाजन द्वारा काईक जनन कहेंगे दूशरा प्रकार है फ्रेग्मेंटेशन या खंडी भवन, खंडी भवन से यहां मीनिंग हुआ कि जब खंडों से जनन हो रहा हो, यह दूसरी प्रकार का most important या most common काईख जनन है इस जनन में क्या होता है जो फिलामेंटस थैलस होता है यानि कि जो तन्तूवत सुकाय होता है वो छोटे-छोटे टुकडों में तूड जाता है और यह जो प्रतीक खंड है यह प्रतीक खंड एक नए सुकाय को बनाने की शमता रखता है means इनमें capability होती है कि ये एक fragment से complete new thallus जो है वो form हो जाए ये किस वज़े से होता है ये होता है टोटी potency की वज़े से ये plant cell का एक ऐसा character होता है जिसमें एक पादप कोशिका में पूरा का पूरा plant body develop करने की शम्ता होती है इसके common example है यानि कि किस-किस में इस प्रकार का जनन पा giganema and oscillatoria ये खंडी भवन जो है वो कभी-कभी colonies में भी पाया जाता है जैसे blue-green जो algae है नील हरी तशेवालों में पाया जाता है जैसे eponthesi तथा nostoc ये देखिए basic reason for fragmentation यानि कि खंडी भवन के कारण क्या है किस वज़े से जो thallus है वो तुकडों में या खंडों में दित होता है इसका जो पहला कारण है वो है due to strong currents of water algae जो है शेवाल जो है वो जड़तर कैसी होती है जलिये होती है aquatic होती है तो aquatic होती है तो वहाँ जल जो है जहां ये पाई जाती है वहाँ पर water currents पाई जाती है जल की धाराएं पाई जाती है तो कभी कोई धारा अगर तेजी से आती है तो उस धारा से इसका जो thallus है वो खंडों में तूट जाता है दूसरा है mechanically they are injured यानि कि किसे भी हैं तो ये टुकडों में तूट जाते हैं तीसरा है due to increased target pressure in adjacent cell, target pressure बोलते हैं स्वित दाब को जो जल के absorption की वज़े से या water absorption की वज़े से होता है तो अगर किसी पास की कोशिका के अंदर ये जो target pressure है वो बढ़ जाए तो target pressure बढ़ने से क्या होता है cell अपने size में increase होती है आगे वाली cell के उपर pressure पड़ता है और ये खंडों में तूट जाती है और last है sea animals यानि कि जो जीव जन्तु पाए जाते हैं जो animals समुंदर में पाए जा रहे हैं aquatic environment में पाए जा रहे हैं उनके कारण भी जो खंडी भवन है वो हो सकता है इसके बाद है third जो method है वो है हार्मो gons formation यानि कि हार्मो गौन के निर्मान के द्वारा जब trichomes जो है वो छोटे खंडों में तूटता है और ये खंड जो हैं वो दो या उससे अधिक कोशिकाओं यूथ होते हैं two or more cells वाले जो small pieces होते हैं इन pieces को हम हार्मो गौन कहते हैं जो हार्मो गौन है वो एक नया plant डवल ability रखता है इसके एक्जामपल है औसीलेटोरिया एंड नौस्टॉक हर्मो गौनिया जो है वो हेटेरोसिस्ट की जगे पर भी बन सकता है देखिए यहां पर डाइग्राम में यह चीज़ शो हो रही है यह किसका डाइग्राम है यह औसीलेटोरिया का डाइग्राम है इस डा अलग हो जाते हैं और होर्मो गौन का फॉर्मेशन करते हैं होर्मो गौन जो है वो सिंपल खंड नहीं होते स्पीशिल खंड होते है देखिए आप इसको इस तरीके से भी समसकते है इस चितर को आप ध्यान से देखिए यहाँ पर जहाँ पर कुछ एक कुछ इस तरीके से उत्तल और अवतल गोलाकार सरंचना ये बन गई हैं ये सरंचना जो है वो पूरी की पूरी हॉर्मोगॉन होती है और किसी भी इंजरी की वज़े से सिर्फ ये वाले जो खंड हैं वही तूट करके अलग होते हैं तो इन खंडो को हम क्या कहते हैं इन खंडो को हम हॉर्मोगॉन्स कहते हैं इसके बाद है हॉर्मोगॉन्स पोर्स या हॉर्मोसिस्ट यानि कि हॉर्मो बिजानू या हॉर्मोसिस्ट के निर्मान के दुआरा यह होर्मोगोंस ही होते हैं जो modified हो जाते हैं और इनकी जो भित्ती है वो बहुत जादा मोटी हो जाती है यानि कि हम यह कह सकते हैं कि थिक कवर में involved होर्मोगोंस are called hormospores और hormosyst यह क्या है? ये जो cover इनके चारों तरफ पाया जाता है, मोटी भित्ती जो इनके चारों तरफ पाया जाती है, वो किसकी होती है, mucilage के निक्षेपन की या mucilage के deposition की होती है, ये large cells होती है, जो stored food material से भरी हुई होती है, यानि कि इनके अंदर संचित भोजन पाया जाता है, ये जो हैं एक filament के उपर पाशर में भी पाई जाती हैं, पाशर में ही सामनेता पाई जाती हैं और इसके example है वैसी एला जो साइनोफाइसी का member है इसके बाद है tubers, इन्हें हिंदी में हम कहते हैं कंद, ये जो सरंचना हैं ये गोल होती है और starch जैसे संचित भोजे पदार्तों से भरी हुई होती है, इनमें food जो है वो store होता है और हर एक जो body है वो नया plant डवलप करने की शमता रखती है और ये कारा में पाई जाती है इसके बाद है adventitious थैलाई या अपस्थानिक सुकाई, अपस्थानिक मीन्स वो जगए जहां पर नॉर्मली जडों का निर्मान नहीं होता या जहां से नॉर्मली सुकाई का निर्मान नहीं होता कुछ special structure जो है वो थैलस से निकलते हैं जिसे vegetative reproduction होता है इन्हें हम कहते हैं वैडवन्टीश थैलाई या अपस्थानिक सुकाई, इसका एक्जामपल है bulbils के द्वारा ये छोटी बड जैसी सरंचनाएं होती हैं जिनके अंदर भी food material जो है वो store होता है जो ये हैं वो कहां मिलती हैं ये कारा के अंदर जनरली पाई जाती है और कारा के तने और उनकी राइजोइट्स के उपर develop होती हैं, विक्सित होती हैं इस प्रकार की प्रतीक bulbil के अंदर ये capacity होती है कि वो नए कारा के plant को develop कर सकती है, नीचे जो है नीचे जो है देखिए आप यहाँ पर stem bulbil और root bulbil दोनों का diagram दिया गया है, पहला जो है वो stem bulbil है यानि कि ये तने के उपर develop हुए bulbil है और दूसरे जो है वो root bulbil है यानि कि मूल के उपर, rhizoid के उपर develop हुए बलबिल है इसके बाद है adventitious branches के दुआरा यानि कि अपस्थानिक शाखाओं के दुआरा ये जो शाखाएं हैं या जो branches हैं वो protonima की तरह दिखाई देती हैं और कहां पर ये normally जो है कारा के rhizoid में develop होती हैं और अगर ये किसी भी वज़े से थैलस से या प्लांट से अलग हो जाए तो नई प्लांट को बनाने की capability रखती हैं ऐसे जो structure हैं वो dicciota और fucus के सुकाये में भी पाये जाते हैं देखे एडवनटीसियस ब्रांचेस का मैंने नीचे की तरफ डाइग्राम या चितर भी पोस्ट किया है जिसे आप देख करके easily समझ सकते हैं कि ये अपस्थानिक शाखाएं जो हैं वो देखने में कैसी लगती हैं इसके बाद है amylam या starch stars इन्हें हम amylam stars भी कहते हैं और starch stars भी कहते हैं तारे जैसी structure होती है star जैसी shape के कारण इनको stars वर्ड दिया गया है इनके अंदर amylam जो है वो food के रूप में stored होता है इसलिए इनको हम amylam stars कहते हैं ये जो stars हैं वो multicellular होते हैं means बहु कोशी किये होते हैं star shape की होते हैं food material से भरे हुए होते हैं और mainly ये कारा के अंदर देखे जाते हैं और ये जो है वो कहां पर develop होते हैं कारा में ये stem के उपर develop होते हैं और ये जो हैं वो एक नए plant के अंदर develop होने की क्षंता रखते हैं तो आज का जो हमारा topic है वो यहीं पर complete होता है जो काईक जनन के बारे में था शेवालो के काईक जनन के बारे में था इसमें हमने वो different विधियों को देखा जो एक काईक जनन के अंदर होती ह या फिर शेवालों के काईक जनन में जिस प्रकार से अलग-अलग विधियां पाई जाती हैं उनको हमने आज के लेक्चर में कम्प्लीट किया I hope शेवाल का जो काईक जनन है अब आपके लिए एक बहुत बड़ी टेंशन रह नहीं रहेगा अगर आपको मेरा लेक्चर पसंद आया तो प्लीज मेरे लेक्चर को लाइक कीजिये और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिये